नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश दुदानी एडवोकेट आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं Order 12 Rule 6 CPC के बारे में। दोस्तों Order 12 Rule 6 CPC जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेक्शन है CPC का। दोस्तों इसके तहत में किसी भी सिविल केस में अगर कोई व्यक्ति किसी भी बात की एडमिशन यानी स्वीकार कर लेता है किसी भी फैक्ट को या फिर डॉक्यूमेंट को, तो दोस्तों वो केस उसी स्टेज पर डिक्री या फाइनल ऑर्डर किया जा सकता है उसमें। दोस्तों इसको मैं एक उदाहरण के तहत आपको समझाना चाहूंगा कि मान लीजिए ए ने बी को 1 लाख रुपए का माल सप्लाई किया और उसने पैसे देने से बी ने इनकार कर दिए, और जब ए केस कोर्ट में फाइल करता है तो बी अगर इस बात को अपने रिटर्न स्टेटमेंट में स्वीकार कर लेता है कि उसने मुझे 1 लाख रुपए का माल दिया था, तो दोस्तों ये जो एडमिशन है ये अपने आप में सफिशिएंट है। और Order 12 Rule 6 ये बात कहता है कि अगर किसी व्यक्ति ने अपने रिटर्न स्टेटमेंट में अगर कोई एडमिशन कर लिया है तो फिर उस केस के ऊपर में उसी समय कोर्ट जो है डिक्री या ऑर्डर पास कर सकती है। इसका कारण है दोस्तों, इसका कारण यह है कि मान लीजिए अगर किसी केस में कोई डिस्प्यूट है ही नहीं और कोई इश्यू फ्रेम हो ही नहीं सकते, तो दोस्तों उस केस में फिर आगे ट्रायल किस चीज के लेके चलेगी, क्योंकि जो इश्यू था वो ये था कि 1 लाख रुपए मैं इसको माल के ड्यू रहते हैं वो उसने दिए नहीं, यानी मैंने इसको 1 लाख रुपए का माल सप्लाई किया था वो इसने अभी तक मुझे वापस नहीं दिए, और ये चीज बी अपने रिटर्न स्टेटमेंट में एडमिट भी कर लेता है चाहे रीजन कुछ भी हो। तो दोस्तों कोर्ट के पास में ये पावर है कि उस केस में आगे ट्रायल ना चलाए और उसी स्टेज पर केस में जो है डिक्री या फाइनल ऑर्डर जजमेंट पास कर दे। इसके लिए दोस्तों Order 12 Rule 6 के लिए कोई लिमिटेशन या कोई स्टेज नहीं है, किसी भी स्टेज पे ये एप्लीकेशन लगाई जा सकती है। जैसे मान लीजिए अगर एविडेंस हो रही है और एविडेंस के दौरान में भी अगर जो डिफेंडेंट है वो किसी चीज को एडमिट कर लेता है ओरली, तो भी दोस्तों कोर्ट के पास में ये पावर है कि वो उस केस में उस एडमिशन के बेस पे डिक्री कर सके। और डिक्री का मतलब ये होता है दोस्तों कि वो फाइनल जजमेंट माना जाता है, उसके बाद में जो भी उसकी जो फाइनल जो उसकी प्रेयर है वो एडमिट मान ली जाती है। इसीलिए दोस्तों किसी भी रिटन स्टेटमेंट को फाइल करते समय किसी भी एलिगेशन में जो प्लेंटिफ ने लगाए हैं उसका स्पेसिफिक डिनाइल होना जरूरी होता है। अगर आपने उसको स्पेसिफिकली डिनाई नहीं किया तो कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगी कि आपने उसको एडमिट किया है, और उस प्रिजम्पशन के ऊपर में भी कोर्ट सुओ मोटो 12(6 की एप्लीकेशन लगाने की भी जरूरत नहीं है, कोर्ट सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेके भी उस केस में फाइनल जजमेंट या डिक्री पास कर सकती है। इसलिए दोस्तों ये बहुत ही ध्यान देने वाली बात है कि कभी भी रिटर्न स्टेटमेंट को फाइल करते समय प्लेंट के जो भी पैराग्राफ्स हैं या जो भी प्लेंट में एलिगेशंस लगाए गए हैं उनको स्पेसिफिकली डिनाई करना अति आवश्यक है। अगर आपने स्पेसिफिकली डिनाइल नहीं किया या आपने सिर्फ और सिर्फ एक डिनाइल कर दिया तो सिर्फ और सिर्फ डिनाइल से नहीं चलेगा।
आपको उस पॉइंट को स्पेसिफिकली डिनाइल करना जरूरी होता है। दोस्तों इसमें एक मैं आपको और बताना चाहूंगा कि ये जो 12(6 की एप्लीकेशन है, अगर किसी केस में WS file होने के बाद में अगर WS में कोई एलिगेशन लगाता है डिफेंडेंट और उस चीज को प्लेंटिफ एडमिट कर लेता है तो दोस्तों वहां पर भी वो 12(6 की एप्लीकेशन लगाई जा सकती है। तो इस तरह से ये 12(6 का जो सेक्शन है वो CPC में किसी भी सूट या प्लेंट को कट शॉर्ट यानी शॉर्ट रूप में उसके ऊपर में डिसीजन देने के लिए बनाया गया है, ताकि अगर किसी केस में कोई इश्यू बचते ही नहीं है तो फिर उस केस में ट्रायल करने की जरूरत नहीं है और वो 12(6 के तहत डिक्री किया जा सकता है। तो इस तरह से दोस्तों ये 12(6 के ऊपर में डिस्कशन था। अगले वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.